Hello friends, welcome to crazy GK trick. Weekly current affair की सीरीज को देखिए आगे बढ़ाते हुए आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 21 मई से लेकर 27 मई तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आपको देखिए फ्रेंड्स इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप Crazy GkTrick की एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, वहां से आप देखिए इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स बिना किसी देरी के हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स हमारा पहला क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, निम्न में से किस पुस्तक के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया? किस पुस्तक के लिए? टाइम शेल्टर के लिए। बुल्गारिया के लेखक जॉर्जी गोस्पोडिनोव और इस नॉवेल के अनुवादक एंजेला रॉडेल ने उपन्यास टाइम शेल्टर के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 जीता है। Very very important, time shelter जो है बुल्गारिया का पहला उपन्यास बन गया है जिसने अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार अपने नाम किया है। इस उपन्यास की बात करते हैं तो टाइम शेल्टर एक ऐसे क्लिनिक की कहानी को बयां करता है जहां पर भूलने की बीमारी का इलाज किया जाता है। टाइम शेल्टर एक व्यक्ति की कहानी को बताता है जो अल्जाइमर रोगियों और डिमेंशिया से पीड़ित लोगों के लिए एक क्लिनिक शुरू करता है ताकि उनकी याददाश्त ठीक हो सके। पिछले साल अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 की बात करते हैं तो भारतीय लेखिका गीतांजलि श्री द्वारा लिखित और डेजी रॉकवेल द्वारा अनुवादित हिंदी उपन्यास टॉम्ब ऑफ सैंड के लिए प्रदान किया गया था। ध्यान रखिएगा, गीतांजलि श्री को दिया गया था अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022। ठीक है, एग्जाम में पूछा जा सकता है ये भी क्वेश्चन। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार की बात करते हैं तो हर साल देखिए ये एक पुस्तक के लिए दिया जाता है जिसका अंग्रेजी में अनुवाद किया जाता है। ओके, कब से शुरुआत हुई थी इसकी? 2005 से देखिए इसकी शुरुआत हुई थी। ध्यान रखिएगा 2023 में टाइम शेल्टर उपन्यास के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 जो है वो दिया गया है बुल्गारिया के लेखक जॉर्जी गोस्पोडिनोव और नॉवेल के देखिए अनुवादक एंजेला रॉडेल को। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तीसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का आयोजन किस राज्य में किया जा रहा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी। तो third Khelo India university game का आयोजन कहां पर किया जा रहा है? उत्तर प्रदेश में। 25 मई से लेकर 3 जून तक के बीच में देखिए इस प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम की बात करते हैं तो भारत में आयोजित एक राष्ट्रीय स्तर की बहु खेल प्रतियोगिता है जहां देश भर के विश्वविद्यालयों के एथलीट विभिन्न खेल विषयों में प्रतिस्पर्धा करते हैं। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का उद्देश्य जो है वो क्या है? 18 से 25 वर्ष के आयु वर्ग में सक्षम एथलीटों की पहचान करना और उन्हें प्रशिक्षित करना, उनको अच्छी ट्रेनिंग प्रोवाइड करना, अच्छा प्लेटफॉर्म डिलीवर करना। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, फरवरी 2020 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा पहले खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम के संस्करण का उद्घाटन किया गया था 2020 में। कहां पर? कटक में। क्लियर। और पहले खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का आयोजन कहां पर हुआ था? ओडिशा में हुआ था, जहां पर देखिए पंजाब यूनिवर्सिटी जो थी वो पहले स्थान पर रही थी। दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का आयोजन किया गया था कर्नाटक में, जिसमें पहले स्थान पर देखिए कौन सी यूनिवर्सिटी रही थी? जैन विश्वविद्यालय कर्नाटक। और तीसरा देखिए अभी हाल ही में चल रहा है कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में।
इससे रिलेटेड एक और चीज़ ध्यान रखिएगा कि जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का आयोजन उत्तर प्रदेश में किया जा रहा है, वहाँ पर देखिए जो शुभंकर है उसका नाम क्या है, जीतू है। इसे यूपी के देखिए बारासिंगा और सारस से जोड़ा जा रहा है। क्लियर? तो ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आपको Crazy GK Trick का जीएस फाउंडेशन बैच ज्वाइन करना है तो आप हमारी नई एप्लीकेशन रूट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर हमने अच्छे से डिटेल में जीएस को पूरा अच्छे से कवर किया है। हर एक सब्जेक्ट्स आपको देखिए इस एप्लीकेशन पर मिल जाएंगे। तो अगर आपने अभी तक रूट एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करी है तो जल्दी से रूट एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, आपके एग्जाम सिलेक्शन के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। अब हम उनपचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कहाँ पर किया गया फ्रेंड्स? हिरोशिमा जापान में। 19 से 21 मई के बीच में देखिए इस शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया हिरोशिमा जापान में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी देखिए जी सेवन शिखर सम्मेलन में भाग लिया। जी सेवन जो है यह विकसित अर्थव्यवस्था वाले देशों का एक ग्रुप है जिसमें 7 देश हैं। कौन कौन से? Canada, France, Germany, Italy, Japan, Britain और अमेरिका। शुरुआत में देखिए ये ग्रुप ऑफ 6 था, इसमें 6 देश शामिल थे। इस ग्रुप को बनाने के लिए पहली मीटिंग जो हुई थी वो 1975 में हुई थी। ठीक इसके एक साल बाद कनाडा इसमें देखिए जुड़ा, तब ये क्या हो गया, ग्रुप ऑफ 7 हो गया। शुरुआत में कनाडा जो था वो देखिए इस ग्रुप का हिस्सा नहीं था। तो उनपचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन ध्यान रखिएगा कहाँ पर किया गया, हिरोशिमा जापान में किया गया। अगर हम देखिए पिछले जी सेवन शिखर सम्मेलन की बात करते हैं कि अड़तालीसवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया था, तो जून 2022 में देखिए जर्मनी में किया गया था। और आने वाला जो देखिए जी सेवन शिखर सम्मेलन है, जो कि पचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन होगा, उसका आयोजन देखिए 2024 में इटली में किया जाएगा। ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए। अगला देखिए क्वेश्चन आता है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लिटिल इंडिया गेटवे की आधारशिला किस देश में रखी? तो फ्रेंड्स हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लिटिल इंडिया गेटवे की आधारशिला रखी है ऑस्ट्रेलिया में। पीएम नरेंद्र मोदी ने ऑस्ट्रेलिया के हैरिस पार्क में दोनों देशों के बीच दोस्ती के प्रतीक और प्रवासी भारतीयों के योगदान को मान्यता प्रदान करने के मकसद से लिटिल इंडिया गेटवे की आधारशिला रखी है। हैरिस पार्क जो है ये पश्चिमी सिडनी में एक केंद्र है, जहां भारतीय समुदाय जो है वो दिवाली और ऑस्ट्रेलिया दिवस जैसे त्योहारों को सेलिब्रेट करते हैं। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया में। वर्तमान में देखिए ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर कौन है? एंथनी अल्बानीज़ हैं। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पार्टीशन फ्रीडम नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? हाल ही के दिनों देखिए चर्चा में रही। असम राज्य के राज्यपाल गुलाब चंद कटारिया द्वारा देखिए हाल ही में इस पुस्तक का देखिए विमोचन किया गया। किसके द्वारा ये देखिए पुस्तक को लिखा गया है? राम माधव के द्वारा ये पुस्तक जो है वो लिखी गई है। यहाँ पर डी आंसर बिल्कुल सही होगा। इस बुक के अंदर बंगाल विभाजन और भारत के विभाजन के बारे में देखिए अच्छे से वर्णन किया गया है। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, राम माधव के द्वारा लिखी गई है पार्टीशन फ्रीडम।
देखिए हाल ही में और भी कुछ चर्चित पुस्तकें हैं जो आपको दिमाग में रखना है। स्मोक ऑफ एशेज, ये देखिए अमिताभ घोष द्वारा लिखी गई। वॉर एंड वुमेन, इसे लिखा गया डॉक्टर एम ए हसन द्वारा। Bipin the man behind the uniform, इसे रचना रावत द्वारा लिखा गया। Made in India Amitabh Kant द्वारा लिखी गई। Draupadi Murmu from tribal hinterlands to Raisina hills, ये कस्तूरी रे द्वारा लिखी गई। एट ईयर्स ऑफ मोदी सरकार, इस पुस्तक को लिखा गया संदीप मारवा के द्वारा। ये कुछ बुक्स हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, आपको इनको भी दिमाग में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में चर्चा में रहे मुरली श्रीशंकर किस खेल से संबंधित हैं? तो किस खेल से संबंधित है फ्रेंड्स? देखिए मुरली श्रीशंकर जो है ये भारतीय एथलीट हैं जो कि लंबी कूद से संबंधित हैं, लॉन्ग जंप से संबंधित हैं। मुरली श्रीशंकर ने देखिए हाल ही में ग्रीस में आयोजित इंटरनेशनल जंपिंग मीटिंग 2023 में गोल्ड मेडल जो है वो अपने नाम किया है और सितंबर में चीन में होने वाले एशियाई खेलों के लिए क्वालिफाई किया है। इसीलिए देखिए सुर्खियों में रहे मुरली श्रीशंकर। इसके अलावा देखिए अभी हाल ही में 2022 राष्ट्रमंडल खेलों का जो आयोजन किया गया था उसमें देखिए मुरली श्रीशंकर ने सिल्वर मेडल जो है वो अपने नाम किया था और राष्ट्रमंडल खेलों में रजत पदक जीतने वाले भारत के पहले पुरुष लॉन्ग जंपर बने थे। तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ को भी। देखिए यहाँ पे हमने लॉन्ग जंप की बात करी तो भारत की तरफ से लॉन्ग जंप का राष्ट्रीय रिकॉर्ड जो है, नेशनल रिकॉर्ड जो है वो किसके नाम पर है? जसविन एल्ड्रिन के नाम पर है, 8.42 मीटर का। हाल ही में देखिए अभी इन्होंने नेशनल रिकॉर्ड बनाया है। ये चीज़ भी हमने डिस्कस करी थी प्रीवियस करंट अफेयर में, तो इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड्स। चर्चा में रहा कपिलेश्वर मंदिर किस राज्य में स्थित है? देखिए कपिलेश्वर मंदिर हाल ही के दिनों में क्यों चर्चा में रहा? क्योंकि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने संरक्षित स्मारकों की सूची में इसे जोड़ने का एक महत्वपूर्ण निर्णय लिया है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने माना है कि मंदिर की संरचना को अच्छी तरह से बनाए रखा जाएगा और आने वाली पीढ़ियों के लिए इसे संरक्षित किया जाएगा। यहाँ पर हमने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की बात करी, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की, तो फ्रेंड्स एक भारतीय सरकारी एजेंसी है जो पुरातात्विक अनुसंधान और देश में सांस्कृतिक ऐतिहासिक स्मारकों के संरक्षण का काम करती है, जिसका गठन कब हुआ था? 1861 में इसका गठन हुआ था। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा, कपिलेश्वर मंदिर चर्चा में रहा, ओडिशा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, हाल ही में चर्चा में रही मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना का संबंध किस राज्य से है? किस राज्य से है? देखिए झारखंड से। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने हाल ही में ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों के लिए उनमें आ रही आवागमन की समस्याओं को दूर करने के लिए मुख्यमंत्री ग्रामीण गाड़ी योजना जो है वो शुरू करी है। इस योजना को शुरू करने का मुख्य उद्देश्य क्या है? ग्रामीण क्षेत्रों में वाहन की सुविधा को आसान बनाना, ताकि गांव से प्रखंड और जिला मुख्यालय से शहर तक आवागमन की सुविधा जो है वो आसानी से प्राप्त हो सके। इस योजना के माध्यम से सरकार द्वारा ऐसे क्षेत्रों में वाहन उपलब्ध कराए जाएंगे जहां से लोगों को वाहन न मिलने के कारण कई किलोमीटर पैदल चलकर गाड़ी पकड़ना पड़ती है। तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना जो है ये झारखंड राज्य में शुरू की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
क्वाड शिखर सम्मेलन 2024 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी। हाल ही में देखिए फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो जापान का दौरा किया था, जी सेवन देखिए समिट में उन्होंने पार्टिसिपेट किया था। जापान के हिरोशिमा में क्वाड देशों के राष्ट्र अध्यक्षों के साथ देखिए एक बैठक हुई। इस बैठक के दौरान ये डिसाइड किया गया कि क्वाड शिखर सम्मेलन 2024 की मेजबानी जो है वो भारत करेगा और भारत को देखिए ये मेजबानी सौंपी गई। ध्यान रखिएगा friends, very very important, Quad शिखर सम्मेलन 2024 की मेजबानी भारत करेगा। यहाँ पर देखिए हमने क्वाड की बात करी तो देखिए इसका फुल फॉर्म होता है द क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग। ये जो समूह है ये इंडो पैसिफिक में शांति, स्थिरता और समृद्धि सुनिश्चित करने के लिए एक महत्वपूर्ण मंच है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 2007 में इसकी स्थापना हुई थी। इसके वर्तमान में सदस्य कौन-कौन हैं? भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पंचकर्म संकल्प का संबंध किस मंत्रालय से है? किस मंत्रालय से है friends? Ministry of ports, shipping and waterways, बंदरगाह, नौवहन और जल मंत्रालय से देखिए इसका संबंध है। ये आंसर यहाँ पर सही होगा। पंचकर्म संकल्प जो है ये पांच प्रमुख घोषणाएं हैं जो कि हरित शिपिंग मतलब ग्रीन शिपिंग और बंदरगाहों के डिजिटलीकरण को बढ़ावा देगी। ध्यान रखिएगा, पंचकर्म संकल्प जो है ये ministry of port, shipping and waterway से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पारंपरिक खेल गतका का संबंध किस राज्य से है? तो देखिए गतका का संबंध है पंजाब से। गतका पंजाब राज्य का एक पारंपरिक खेल है। हाल ही में फ्रेंड चर्चा में क्यों रहा? क्योंकि भारतीय ओलंपिक संघ ने गतका को देखिए सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल 2023 में शामिल करने की मंजूरी दे दी है। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल में गतका को देखिए प्रदर्शन खेल के रूप में शामिल किया गया है। फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल जो है देखिए ये अक्टूबर 2023 में गोवा में आयोजित किया जाना है। क्लियर? यहाँ पर हमने देखिए गतका खेल की बात करी तो ये सिख गुरुओं से जुड़ी छड़ी लड़ाई का एक प्राचीन मार्शल आर्ट का रूप है। इसकी शुरुआत जो है श्री गुरु गोबिंद साहिब जी ने की थी। ध्यान रखिएगा, पंजाब से संबंधित हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल फ्रेंड्स देखिए 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है, इंटरनेशनल बायोडायवर्सिटी डे। 2023 में इस दिवस की थीम क्या थी? From agreement to action, build back biodiversity, ये इस बार की थीम थी। 1993 में देखिए संयुक्त राष्ट्र महासभा ने जैव विविधता के मुद्दों पर समझ और जागरूकता बढ़ाने हेतु 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस घोषित किया था। तभी से हर साल 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इनमें से किस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सर्वोच्च पुरस्कार companion of the order of Logohu से सम्मानित किया है?
तो फ्रेंड्स देखिए, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पापुआ न्यूगिनी ने अपने देश के सर्वोच्च पुरस्कार companion of the order of Logohu से सम्मानित किया है। पापुआ न्यूगिनी ने प्रशांत द्वीप देशों की एकता और ग्लोबल साउथ की अगुवाई करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इस सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया है। इसी के साथ साथ देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को फिजी के सर्वोच्च सम्मान से भी सम्मानित किया गया है। फिजी के प्रधानमंत्री सितवेनी राबुका ने देश के सर्वोच्च सम्मान companion of the order of Fiji से सम्मानित किया है। इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स। यहाँ पर देखिए ए आंसर हमारा बिल्कुल सही होगा, पापुआ न्यूगिनी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इंग्लिश प्रीमियर लीग दो हज़ार बाईस तेईस का खिताब किसके द्वारा जीता गया? तो फ्रेंड्स किसके द्वारा जीता गया? मैनचेस्टर सिटी द्वारा। Football cup English Premier League दो हज़ार बाईस तेईस का खिताब देखिए मैनचेस्टर सिटी ने जीता। फाइनल जो हुआ था मैनचेस्टर सिटी और चेल्सी के बीच में हुआ था। एक जीरो से देखिए मैनचेस्टर सिटी ने हराकर इंग्लिश प्रीमियर लीग का खिताब जो है वो अपने नाम किया है। मैनचेस्टर सिटी का देखिए ये सेवन टाइटल है इंग्लिश प्रीमियर लीग का। अगर हम बात करते हैं कि सबसे ज़्यादा बार इंग्लिश प्रीमियर लीग का खिताब किसने जीता है, तो वो जीता है मैनचेस्टर यूनाइटेड ने तेरह बार। यहाँ पर हम इंग्लिश प्रीमियर लीग की बात कर रहे हैं तो फुटबॉल क्लबों का देखिए एक इंग्लिश पेशेवर लीग है। इसकी शुरुआत जो है वो 1992 में हुई थी। यहाँ पर ध्यान रखिएगा मैनचेस्टर सिटी ने जीता है इस लीग को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एफ आई बी ए एशिया का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स हाल ही में देखिए डॉक्टर के गोविंद राज को एफ आई बी ए एशिया का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। एफ आई बी ए एशिया का देखिए फुल फॉर्म है international basketball federation Asia zone. ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, हाल ही में डॉक्टर के गोविंद राज को एफ आई बी ए एशिया के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। डॉक्टर के गोविंद राज इस पद पर पहुंचने वाले देखिए पहले भारतीय हैं। यहाँ पर हमने देखिए एफ आई बी ए की बात करी तो राष्ट्रीय संगठनों का एक संघ है जो कि दुनिया भर में बास्केटबॉल के खेलों को नियंत्रित करता है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1932 में देखिए इसकी स्थापना हुई थी। वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? हमाने नियांग। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारत का सबसे बड़ा हाईकोर्ट भवन किस राज्य में बनाया गया है? किस राज्य में बनाया गया है? झारखंड में। हाल ही में झारखंड देखिए हाईकोर्ट के नए भवन और परिसर का उद्घाटन किया गया राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा। उद्घाटन समारोह में देखिए भारत के मुख्य न्यायाधीश डी एस चंद्रचूड़ और झारखंड हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश संजय कुमार मिश्र भी मौजूद थे। यह हाईकोर्ट जो है देश का सबसे बड़ा हाईकोर्ट है जो कि एक सौ पैंसठ एकड़ में फैला हुआ है। भारत में देखिए वर्तमान में उच्च न्यायालय मतलब हाईकोर्ट की कितनी संख्या है? 25 है। भारत का पहला उच्च न्यायालय जो है वो कोलकाता में स्थापित किया गया था। ध्यान रखिएगा भारत का सबसे बड़ा हाईकोर्ट भवन किस राज्य में बनाया गया है? झारखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चर्चा में रहा सुपर कंप्यूटर एरावत किसके द्वारा विकसित किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में देखिए पूछा जा सकता है क्वेश्चन। किसके द्वारा विकसित किया गया है इसे? सीडेक पुणे द्वारा।
यहाँ पर सीडैक का देखिए फुल फॉर्म क्या है? Centre for development of advance computing. Very very important है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा। बात करते हैं कि देखिए ये सुर्खियों में क्यों रहा, तो हाल ही में जर्मनी में आयोजित इकसठवें अंतर्राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग सम्मेलन में 500 प्रमुख वैश्विक सुपर कंप्यूटिंग सूची जो है वो जारी की गई, जिसमें सीडेक पुणे में स्थापित artificial intelligence super computer Airavat को 500 प्रमुख वैश्विक सुपर कंप्यूटिंग सूची में पिचहत्तरवां स्थान हासिल हुआ है। इसीलिए देखिए ये सुर्खियों में रहा। विश्व के देखिए टॉप 500 सुपर कंप्यूटर में भारत का देखिए ऐरावत एआई सुपर कंप्यूटर जो है वो पिचहत्तरवें स्थान पर आए। साथ ही में फ्रेंड्स ये भी ध्यान रखिएगा, सुपर कंप्यूटर ऐरावत जो है ये भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है। ठीक है, अगर हम फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर की बात करें विश्व में तो वो कौन सा है? फ्रंटियर है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Data security council of India DSCI के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? किसे नियुक्त किया गया फ्रेंड्स? हाल ही में प्रमोद भसीन को डीएससीआई के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। DSCI data security council of India की बात करते हैं तो ये नैस्कॉम द्वारा स्थापित भारत में डेटा सुरक्षा पर एक नॉन प्रॉफिट इंडस्ट्री बॉडी है, जो कि साइबर क्षेत्र में साइबर स्पेस को सुरक्षित और विश्वसनीय बनाने के लिए प्रतिबद्ध हैं। ध्यान रखिएगा, डीएससीआई के अध्यक्ष के रूप में प्रमोद भसीन को नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री श्री अमित शाह ने कहां पर जनगणना भवन का उद्घाटन किया? इंपॉर्टेंट है ये भी, तो देखिए कहां पर किया है? दिल्ली में नवनिर्मित जनगणना भवन का हाल ही में इन्होंने उद्घाटन किया। यहाँ पर ए आंसर सही होगा। इस कार्यक्रम के दौरान गृह मंत्री ने देखिए पुस्तक जनगणना संग्रह का भी देखिए विमोचन किया। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने इस भवन को रजिस्ट्रार जनरल और जनगणना आयुक्त के नए घर के रूप में चिन्हित किया है। वर्तमान में देखिए फ्रेंड्स, भारत के रजिस्ट्रार जनरल और जनगणना आयुक्त कौन है? मृत्युंजय कुमार नारायण है। ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नई दिल्ली में देखिए जनगणना भवन का हाल ही में उद्घाटन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में चर्चा में रहे खिलाड़ी प्रथमेश जावकर का संबंध किस खेल से है? देखिए किस खेल से संबंधित हैं? तीरंदाजी से संबंधित हैं। प्रथमेश जावकर ने शंघाई में देखिए तीरंदाजी विश्व कप 2023 स्टेज 2 में नीदरलैंड के विश्व नंबर 1 माइक श्लोसेर को हराकर पुरुषों के व्यक्तिगत देखिए कंपाउंड में स्वर्ण पदक जो है वो अपने नाम किया है, इसीलिए काफ़ी चर्चा में रहे। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स इस कंपटीशन में, इस तीरंदाजी विश्व कप में भारतीय जोड़ी ओजस और ज्योति ने भी देखिए स्वर्ण पदक अपने नाम किया है। ध्यान रखिएगा प्रथमेश जावकर किस खेल से संबंधित हैं? तीरंदाजी से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, हाल ही में चर्चा में रहा सेंगोल राजदंड किसका प्रतीक है? तो किसका प्रतीक है ये? सत्ता हस्तांतरित करने का प्रतीक है, to transfer power. C answer यहाँ पर सही होगा। देखिए आप सभी को पता ही है कि नया संसद भवन जो है काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है, जिसमें देखिए सेंगोल को जो है वो स्थापित किया गया है।
तो चलिए इसके बारे में थोड़ा सा हम डिटेल में पढ़ लेते हैं, क्यों चर्चा में रहा ये। सेंगोल जो है ये राजदंड ब्रिटिश हुकूमत द्वारा भारत को सत्ता हस्तांतरित करने का एक प्रतीक है। पहले जो प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, उनको ये प्रतीक के रूप में दिया गया था। इस सेंगोल को नए संसद भवन में देखिए स्थापित किया जाएगा। ये जो प्रतीक है लोकसभा अध्यक्ष के पास रखा जाएगा। इस प्रतीक को पहले देखिए इलाहाबाद के एक संग्रहालय में रखा गया था। सेंगोल की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो एक पाँच फीट लंबी छड़ी होती है जिसके ऊपर भगवान शिव के वाहन कहे जाने वाले नंदी विराजमान होते हैं। नंदी जो है वो न्याय और निष्पक्षता को देखिए दर्शाते हैं। तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, सेंगोल जो है ये किसका प्रतीक है? सत्ता हस्तांतरित करने का। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, हाल ही में उत्तराखंड राज्य की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन किन दो स्टेशनों के बीच प्रारंभ की गई? तो फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से देखिए उत्तराखंड राज्य की पहले वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई। ये ट्रेन जो है देहरादून से नई दिल्ली के बीच में देखिए शुरू की गई है। वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की बात करते हैं तो वंदे भारत एक्सप्रेस, जिसे पहले ट्रेन 18 के नाम से भी जाना जाता था, ये एक भारत की देखिए सेमी हाई स्पीड ट्रेन है। ये पूरी तरीके से देखिए भारत में डिज़ाइन और निर्मित होने वाली पहली ट्रेन भी है। भारत की पहली वंदे भारत ट्रेन जो है ये देखिए फरवरी 2019 को देखिए नई दिल्ली से वाराणसी के बीच में चलाई गई थी। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, उत्तराखंड की पहली वंदे भारत ट्रेन जो है वो देहरादून से नई दिल्ली के बीच में शुरू की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, हमार सुघर लाइका अभियान का संबंध किस राज्य से है? किस राज्य से हैं फ्रेंड्स? छत्तीसगढ़ राज्य से हैं। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने पोषण और देखभाल के लिए जिला स्तरीय कार्यक्रम हमार सुघर लाइका अभियान जो है वो शुरू किया है। इस अभियान का मुख्य उद्देश्य क्या है? 1800 देखिए कुपोषित बच्चों को जल्द सुपोषित बच्चों की श्रेणी में लेकर आना। इस योजना में घर घर जाकर देखिए कुपोषित की श्रेणी में आने वाले बच्चों की भूख की जांच की जाएगी। इसके अलावा बच्चों की जांच के लिए कैंप भी लगाए जाएंगे। ध्यान रखिएगा फ्रेंड, छत्तीसगढ़ राज्य से संबंधित है हमार सुघर लाइका अभियान। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 28 बार माउंट एवरेस्ट फतह करने वाले शेरपा कामी रीता का संबंध किस देश से है? तो फ्रेंड्स देखिए किस देश से है? नेपाल से। नेपाल देश के अनुभवी पर्वतारोही शेरपा कामी रीता ने माउंट एवरेस्ट को रिकॉर्ड 28वीं बार देखिए फतह किया है, इसलिए बहुत ज़्यादा सुर्खियों में रहे। अगर हम बात करते हैं माउंट एवरेस्ट की, तो सबसे पहली बार 29 मई उन्नीस सौ तिरपन को न्यूजीलैंड के एडमंड हिलेरी और नेपाल के तेंजिंग नोर्गे ने पहली बार इसे फतह किया था। भारत की तरफ से देखिए माउंट एवरेस्ट की चोटी पर पहुंचने वाली पहली महिला कौन थी? बछेंद्री पाल थी। उन्नीस सौ चौरासी में इन्होंने माउंट एवरेस्ट को फतह किया था। ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
त्रिपुरा पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो किसे बनाया गया है फ्रेंड्स? भारतीय क्रिकेटर और पूर्व कप्तान सौरव गांगुली को त्रिपुरा पर्यटन के देखिए नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है, सौरव गांगुली को। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए हमारे 21 मई से लेकर 27 मई तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कंप्लीट होते हैं। I hope आपने वीडियो को ध्यान से देखा होगा। अगर आपको वीडियो क्वेश्चन सब इंटरेस्टिंग लगे हैं, मेहनत अच्छी लगी है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपको देखिए इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप Crazy gk trick की एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पर देखिए आपको इस वीडियो का पीडीएफ मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।